गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YT Prep up पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, आज का क्लास। आज का क्लास होगा हमारा मौलिक अधिकार। हम लोग आज मौलिक अधिकार के बारे में पढ़ेंगे कि मौलिक अधिकार होता क्या है। मौलिक अधिकार क्या होता है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जान जाते हैं कि मौलिक अधिकार होता क्या है। जनता को जो अधिकार मिला हुआ है उसे ही हम लोग मौलिक अधिकार कहते हैं। जैसे हम नागरिक को जो अधिकार मिला है बोलने का, चलने का, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, मौलिक अधिकार। जैसे आप लोग कई बार बोलते भी होंगे कि हमको तो ये अधिकार मिला हुआ है, हम ये काम करेंगे ही, हमको तो ये अधिकार मिला हुआ है, हम तो ये बोलेंगे ही। तो ये जो अधिकार है इसे ही हम लोग बोलते हैं मौलिक अधिकार। तो चलिए आइए देखते हैं कि मौलिक अधिकार संविधान के भाग कितने में है। तो ये आपका भाग तीन में है, भाग तीन में है, अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक मौलिक अधिकार का जिक्र है। उसके बाद ये जो है यूएसए से लिया गया। मौलिक अधिकार कहां से लिया गया? ये यूएसए से लिया गया है। इसे मौलिक अधिकार को मैग्ना कार्टा भी बोलते हैं। मौलिक अधिकार को क्या बोलते हैं? Magna carta. मौलिक अधिकार को मैग्ना कार्टा भी बोलते हैं। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे कि सब भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा किसे बोलते हैं, तो एकदम मौलिक अधिकार होगा, इसको दिमाग में रखिएगा, ठीक है। यहीं से क्वेश्चन बनता है, यही सब छोटा छोटा पॉइंट बड़ा नंबर आपको देखे जाएगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि मौलिक अधिकार कितना है। जब संविधान बना था, मौलिक अधिकार कितना है हमारे संविधान में? जब संविधान बना था, मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार था, हम लोग को सात अधिकार मिला हुआ था। लेकिन वर्तमान में ये डाटा चेंज है, अभी हम लोग के पास छह मौलिक अधिकार है। तो लिख लीजिए, मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार था, सात मौलिक था, और ये वर्तमान में छह है। वर्तमान में कितना मौलिक अधिकार है आपका? छह मौलिक अधिकार है। तो एक मौलिक अधिकार जो है, संपत्ति का अधिकार, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में हटा दिया गया। चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत तो देखते हैं मौलिक अधिकार संविधान के भाग कितना में है। मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन में है। अनुच्छेद कितना से कितना तक है? बारह से पैंतीस तक है। मौलिक अधिकार को कहां से लिया गया? फंडा, FUNDAMENTAL RIGHT को किसके किस देश के संविधान से लिया गया है? तो वो है यूएसए। और मौलिक अधिकार को और क्या बोल सकते हैं? तो इसे मैग्ना कार्टा भी बोलते हैं। उसके बाद मूल संविधान में मौलिक अधिकार कितना था? तो वो सात था आपका। और वर्तमान में कितना है? तो छह है। चौवालीसवें संविधान संशोधन, आप एक कौन से सम, कौन से अधिकार को हटा दिया गया? जो सात था उससे कौन से अधिकार को हटा दिया गया जो छह हुआ? तो वो था आपका संपत्ति का अधिकार। वो क्या था? संपत्ति का अधिकार, जिसको हटा करके तीन सौ के ए में डाल दिया है कानूनी अधिकार में, ठीक है। तो देखते हैं कि चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, चौवालीसवें संविधान संशोधन कब? उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया, ठीक है। यहां तक आप लोग को कोई दिक्कत अगर समझ गए हैं तो आप लोग एक बार लाइक बटन प्रेस कर दें, और अगर कोई दिक्कत है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट कीजिए, और इस वीडियो को जितना अधिक से अधिक हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी पढ़ सके, उनको भी एग्जाम क्रैक करने में काफी आसानी हो, ठीक है। तो <clears throat> चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि छह मौलिक अधिकार हम लोग के पास क्या-क्या है। तो पहला जो है समानता है, दूसरा आपका स्वतंत्रता है, तीसरा आपका शोषण के विरुद्ध, पहला आपका समानता है, दूसरा आपका स्वतंत्रता है, तीसरा आपका शोषण के विरुद्ध है, और चौथा आपका जो है वो है धार्मिक, क्या है, धार्मिक स्वतंत्रता, धार्मिक स्वतंत्रता। और पांचवा आपका है शिक्षा एवं सांस्कृतिक, शिक्षा एवं सांस्कृतिक अधिकार। और छठा आपका है संवैधानिक उपचार। तो ये छह अधिकार है जो हम लोग को मिला हुआ है। पहला क्या है, समानता का अधिकार है, दूसरा आपका स्वतंत्रता का अधिकार है, तीसरा आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार, मतलब शोषण के विरुद्ध हम लोग आवाज उठा सकते हैं, अगर हमारा शोषण हो रहा है तो उसके विरुद्ध आवाज उठा सकते हैं, उठा सकते हैं। उसके बाद धार्मिक स्वतंत्रता है, शिक्षा एवं सांस्कृतिक अधिकार है, उसके बाद संवैधानिक उपचार है। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे कौन से इसमें ये समानता जो है आपका कितने आर्टिकल के तहत आता है, तो ये 14 से 18 आता है, ये आपका 19 से 22 आता है, शोषण के विरुद्ध जो है ये 23 से 24 आता है, शोषण के विरुद्ध 23 से 24 आता है। धार्मिक स्वतंत्रता जो है ये आपका 25 से 28 आता है, 25 से 28 के तहत आता है। उसके बाद शिक्षा सांस्कृतिक, शिक्षा एवं सांस्कृतिक अधिकार जो है आपका वो आपके 29 और 30 के तहत आता है, आर्टिकल 29 और 30, ये आपका 29 और 30 के तहत आता है। उसके बाद ये जो है आपका ये 32 के तहत आता है। ठीक है, यहां तक आप लोग पहले लिख लीजिए। हम लोग को छह अधिकार क्या क्या मिला है। पहला आपको समानता मिला है, दूसरा आपको स्वतंत्रता मिला है, तीसरा आपको क्या मिला है, शोषण के विरुद्ध हम लोग आवाज उठा सकते हैं, चौथा आपको जो मिला है वो धार्मिक स्वतंत्रता मिला है, पांचवा आपको जो मिला है शिक्षा एवं सांस्कृतिक अधिकार मिला हुआ है आपको। उसके बाद संवैधानिक उपचार, ये भी आपका इसी में मौलिक अधिकार में आता है जो आर्टिकल 32 के तहत आता है। अब हम लोग बारी बारी से पढ़ेंगे कि 14 से 28 तक, 14 आर्टिकल 14 में क्या है, 15 में क्या है, 16 में क्या है। अब हम लोग आर्टिकल वाइज पढ़ेंगे कि आर्टिकल कौन से आर्टिकल में क्या चीज है। ठीक है, तो आप लोग यहां तक लिख लीजिए, अगर लिख ले, लिख नहीं पा रहे हैं तो आप लोग पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग आगे देखते हैं।
तो आइए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे समानता। ये था हमारा आर्टिकल 14 से 18। हम देखेंगे कि 14 से आर्टिकल 14 से 18 तक के आर्टिकल में क्या-क्या चीज दिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से लिख लीजिए, अनुच्छेद 14, इसमें है विधि के समक्ष समानता। विधि के समक्ष समानता का मतलब क्या होता है कि कानून के नजर में आप सामान्य हैं, सामान्य कानून आपके लिए भी वही होगा और जो सबके लिए, पूरे देश के जितने भी नागरिक हैं, गरीब अमीर जात पात, सबके लिए सामान्य नाग-, मतलब कानून होगा, ठीक है। सभी नागरिक के लिए सामान्य कानूनी व्यवस्था है, सामान्य कानूनी प्रक्रिया है, तो कानून के नजर में सभी सामान्य है, इसे कहते हैं विधि के समक्ष समानता, ठीक है। उसके बाद प-, पांच पंद्रह कहता है आपका अनुच्छेद, धर्म, जाति, लिंग के आधार पर भेद भाव ना हो। धर्म, जाति, लिंग के आधार पर भेदभाव ना हो, ये किसके तहत आता है? आर्टिकल 15 के तहत आता है, ठीक है। क्या आता है कि धर्म, जाति, लिंग के आधार पर कोई भेदभाव ना हो। 16 कहता है, आर्टिकल 16 कहता है लोक नियोजन में समानता। लोक नियोजन में, लोक नियोजन में समानता मतलब सरकारी नौकरी, लोक नियोजन मतलब क्या होता है कि आपका सरकारी नौकरी में आपका सभी लोग सामान्य होंगे, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, इसी को बोलते हैं लोक नियोजन समानता, लोक नियोजन में समानता। उसके बाद आपका है सत्रह। अब देखेंगे हम लोग संविधान, सॉरी, अनुच्छेद सत्रह क्या कहता है, तो अनुच्छेद सत्रह कहता है छुआछूत का अंत। छुआछूत क्या चीज? छुआछूत का अंत, छुआछूत का अंत। उसके बाद अनुच्छेद अठारह कहता है उपाधियों का अंत। तो अब एक बार फिर से देख लेते हैं कि आर्टिकल चौदह से अठारह तक क्या आता है, समानता, सब सामान्य होगा। समानता वर्ड से साफ है कि सब कुछ सामान्य होगा, जैसे मेरे साथ होगा वैसे ही आपके साथ होगा, इसी को हम क्या बोलते हैं, सामान्यता। लेकिन आजकल के जमाने में ऐसा कुछ नहीं होता, ये सब संविधान में लिखा, मतलब संविधान में है, लेकिन वास्तविकता में ऐसा कुछ होता नहीं है। जैसा कि आप लोग को ही पता है, भेदभाव तो होता ही है, लेकिन क्या कीजिएगा, हम लोग को पढ़ना है तो पढ़ना ही पड़ेगा। ये हमारे संविधान में लिखा है, लेकिन कितना परसेंट लोग मानते हैं, आपको पता ही है कि पूरा देश करप्ट है। तो <clears throat> इसको बदलना है, इसलिए आप लोग को पढ़ाया जाता है ताकि आप लोग पढ़िए, समझिए कि क्या चीज है, तभी हमारा देश बदलेगा, ठीक है। इसलिए पढ़ाई क्यों जरूरी है? पढ़ाई इसलिए जरूरी है कि पढ़ेंगे, जाने, पढ़ेंगे तब तो जानेंगे कि हम लोग के लिए क्या है, क्या नहीं है, कैसा कानून व्यवस्था है। जब हम लोग पढ़ेंगे ही नहीं तो पता कैसे चलेगा। और हम लोग पढ़ेंगे इसीलिए तो बोलता है कि पढ़े लिखे लोग और मूर्ख लोग में जो अंतर होता है कि तुम तो भाई पढ़े लिखे हो, फिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। तो यही सब बात है कि आप जब पढ़े लिखे हैं तो आप लोग जाति, धर्म, लिंग के आधार पर क्यों भेदभाव करते हैं? सब एक समान है। आप लोग को कोई अधिकार, मतलब आप लोग को नहीं करना चाहिए। आप ये अधिकार मिला हुआ है कि सब समान ही होगा, कोई बड़ा छोटा नहीं, कोई जाति भेदभाव नहीं होगा। लेकिन आपको पता है कि हमारे समाज में ऐसा प्रथा है, लेकिन इसको हटाना पड़ेगा, इसके लिए एकता लाना पड़ेगा। तो तभी होगा जब आप लोग पढ़िएगा, समझिएगा कि क्या है, तभी ये एकता आ सकेगा और हमारे समाज से ये दुष्प्रथा हटेगा, ठीक है। तो पहला जो है आपका अनुच्छेद चौदह, उसमें कहता है विधि के समक्ष समानता, मीन्स कि कानून के नजर में सब समान ही होंगे, ठीक है। उसके बाद पंद्रह कहता है धर्म, जाति, लिंग के आधार पर कोई भेदभाव ना हो, भेदभाव ना हो कि ये इस जाति का, ये इस धर्म का, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, सभी समान ही है, ठीक है। उसके बाद लोक नियोजन, मीन्स कि सरकारी नौकरी में भी समानता होना चाहिए, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए।
उसके बाद सत्रह कहता है छुआछूत का अंत। हम लोग कहते हैं ना कि अरे भाई वो तो वो है, वो तो इसे छुआछूत, उससे छू गए तो छुता गए, बहुत तरह का इस तरह का बात होता है, आप लोग सुने ही होंगे, गाँव देहात में कुछ ज्यादा होता है। तो ये छुआछूत जो है इसका भी अंत जो है अंत होना चाहिए, इसका भी जो है जिक्र किया गया है आर्टिकल आपके सत्रह में। उसके बाद आर्टिकल अठारह है, इसमें क्या है उपाधियों का अंत, इसका भी अंत होना चाहिए। जैसे कि कह सकते हैं कि लोहार, लोहार, लोहा बन, मतलब लोहा का जो कारोबार करता है उसको हम लोग बोलते हैं कि वो लोहार है, तो उसका उपाधि दे दिया गया कि वो लोहार है, लेकिन इसका अंत होना चाहिए। वो एक इंसान है, वो एक नागरिक है, बस उसका काम वो है, इसलिए उसको लोहार नहीं बोल सकते हैं, उसको सोनार नहीं बोल सकते हैं। तो लेकिन आजकल लोग समझते नहीं इस बात को, इसी को बोलते हैं कि उसका जो उपाधि हम लोग दे देते हैं उस उपाधियों का अंत होना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे, देखेंगे कि आर्टिकल उन्नीस, अब हम लोग देखेंगे आर्टिकल उन्नीस। आर्टिकल उन्नीस क्या था? स्वतंत्रता, उन्नीस से बाईस तक। स्वतंत्रता का जिक्र किसमें किया गया है? आर्टिकल उन्नीस से लेकर के बाईस तक स्वतंत्रता का बात कहा गया है। सबसे पहले देखेंगे अनुच्छेद उन्नीस क्या कहता है। अनुच्छेद उन्नीस कहता है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, क्या? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। उसके बाद आता है उन्नीस का ए, बोलने, बोलने का स्वतंत्रता। उन्नीस का ए क्या कहता है? बोलने का स्वतंत्रता। उन्नीस का बी, शांतिपूर्ण ढंग से एकत्रित होने का। शांतिपूर्ण ढंग से मतलब हथियार ले, आप हथियार लेके कहीं पे एकत्रित नहीं हो सकते हैं, ये अधिकार नहीं है कि आप हथियार लेके एकत्रित हो सकते हैं, चाहे वो हथियार कुछ भी हो, लाठी हो, बंदूक हो, हथियार नहीं होना चाहिए आपके हाथ में। हाथ से आप एकदम शांतिपूर्ण कहीं पे जाकर के एकत्रित हो सकते हैं।
उन्नीस का बी क्या कहता है? एकत्रित होने का अधिकार। और क्या है? हथियार ले, आप हथियार लेके नहीं जा सकते हैं। उसके बाद उन्नीस का सी कहता है आपका समूह या सभा बनाने का अधिकार। समूह या सभा, समूह या सभा बनाने का अधिकार। उन्नीस का डी कहता है, उन्नीस का ये कहता है, उन्नीस कहता है अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता होना चाहिए, उन्नीस का ए कहता है बोलने का स्वतंत्रता होना चाहिए, एकत्रित होने का स्वतंत्रता होना चाहिए, समूह या सभा बनाने का बनाने का अधिकार। हम लोग कहीं पे अगर बैठे समूह या सभा बना सकते हैं, इसका भी हमारा अधिकार हमको मिला हुआ है। वो कितने के तहत मिला हुआ है? तो आर्टिकल आपके उन्नीस के तहत, उन्नीस के सी के तहत मिला हुआ है, समूह या सभा बनाने का अधिकार। उसके बाद उन्नीस का डी जो है वो आवागमन, भारत में आवागमन क्या है? उन्नीस के डी में है आपका आवागमन का स्वतंत्रता। हम लोग भारत में एक राज्य से दूसरे राज्य जा सकते हैं, इसका स्वतंत्रता हमको मिला हुआ है। उसके बाद आपका है उन्नीस का ई। उन्नीस का ई क्या कहता है? आजीविका का स्वतंत्रता। तो अब देखेंगे हम लोग कि इसको याद कैसे करें। इस तरह से याद करने में क्या होगा कि कभी आपको ये याद होगा तो कभी वो याद नहीं होगा, इस तरह से आपको याद करने में परेशानी होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग इस तरह से याद करते हैं कि उन्नीस क्या कहता है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं उन्नीस का ए क्या कहता है। उन्नीस का ए कहता है कि बोलने का स्वतंत्रता होगा हमारा। उसके बाद बी कहता है एकत्रित होने का अधिकार, ठीक है, या स्वतंत्रता बोल सकते हैं। समूह या सभा, समूह या सभा बनाने का अधिकार, ठीक है। उन्नीस का डी कहता है भारत में आवागमन का स्वतंत्रता। उसके बाद उन्नीस का ई कहता है आजीविका का स्वतंत्रता, ठीक है। तो इसको इस तरह से हम समझ सकते हैं। आप लोग अधिकार के जगह पे स्वतंत्रता लिख लीजिए तो थोड़ा ज्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है।
बोलने का स्वतंत्रता, एकत्रित होने का स्वतंत्रता, क्योंकि ये आपका है स्वतंत्रता ही है तो इसको स्वतंत्रता ही लिखिए। अब हम लोग इसको इस तरह से समझ के याद करते हैं कि हम लोग स्टूडेंट हैं, ठीक है, हम लोग स्टूडेंट हैं, किसी कोई भी चीज का विरोध के लिए हम लोग आवाज उठाए, बोलने का आवाज उठाने मतलब बोलना शुरू किए, तो ये जो बोलने का अधिकार है हमारा क्या है, उन्नीस का ए है। जब हम लोग बोलना शुरू किए तो बी क्या हुआ कि हम लोग एक जगह एकत्रित हुए, एक जगह क्या हुए, एकत्रित हुए, तो एकत्रित जो हुए वो अधिकार क्या है उन्नीस के बी में। तीसरा जब एकत्रित हुए तो वहां पे सभा बनेगा या समूह बनेगा, तो क्या है उन्नीस के सी में सभा या समूह बनाने का अधिकार। उसके बाद जब सभा और समूह बन गया तो अब क्या हुआ, फिर भी वहां से जब आवाज उठा रहे थे तो आवाज क्या सरकार तक नहीं पहुंच रही थी, उसके लिए हमको क्या करना पड़ा कि भारत में आवागमन करना पड़ा। तो वो क्या है उन्नीस का डी क्या कहता है, भारत में आवागमन कि एक राज्य से दूसरे राज्य जा सकते हैं, आ सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं, आवाज उठा सकते हैं वहां भी। तो आवागमन का जो स्वतंत्रता है वो भी आपका दिया गया है उन्नीस के डी में। उसके बाद उन्नीस का ई क्या कहता है, जब हम लोग आवागमन जाएंगे आएंगे तो वहां रहेंगे, कुछ खाएंगे, उसके लिए आजीविका चलाने के लिए कुछ करना पड़ेगा, तो डी कहता है आजीविका स्वतंत्रता, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत, एक बार फिर से सुन लीजिए। उन्नीस का ए कहता है बोलने का स्वतंत्रता, मीन्स कि हम आवाज उठा सकते हैं। बी कहता है एकत्रित होने का स्वतंत्रता, सी कहता है समूह या सभा बनाने का स्वतंत्रता, डी कहता है भारत में आवागमन का स्वतंत्रता, और ई कहता है आजीविका बनाने का स्वतंत्रता, ठीक है। तो आप लोग पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आइए हम लोग आगे देखते हैं। नोट बना के लिख लीजिएगा आप लोग कि आर्टिकल उन्नीस आपातकाल के समय खुद व खुद क्या होता है, समाप्त हो जाता है।
आर्टिकल 19 जो है ये आपातकाल के समय खुद ब खुद समाप्त हो जाता है। इसके लिए किसी को समाप्त करने, सुप्रीम कोर्ट को समाप्त करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये सस्पेंड हो जाता है। जब हमारा देश, हमारे देश में इमरजेंसी लगा होता है उस समय आर्टिकल 19 के तहत जितना भी अधिकार हमको मिला है वो छिन्न हो जाता है, मीन्स कि सस्पेंड हो जाता है, हमको नहीं मिलता है। तो अब हम लोग देखेंगे आर्टिकल 20। आर्टिकल 20 क्या कहता है? आर्टिकल 20 कहता है कि अपराधों के विरुद्ध दोष सिद्ध संरक्षण, अपराधों के विरुद्ध दोष सिद्ध अपराधों के विरुद्ध क्या दोष सिद्ध संरक्षण, अपराधों के विरुद्ध दोष सिद्ध संरक्षण हमको मिला हुआ है, कुछ ना कुछ संरक्षण मिला हुआ है अपराध के विरुद्ध भी। अगर हम अपराध करते हैं उसके विरुद्ध भी हमको कुछ ना कुछ संरक्षण मिला है, कुछ ना कुछ अधिकार मिला है। ऐसा नहीं कि हम जैसे कोई अपराध कर दिए तो हमको सीधा जेल में डाल देगा, जो मनाएगा वो सजा सुना देगा, फांसी दे देगा। उसके विरुद्ध हमको भी कुछ अधिकार मिला हुआ है कि हम भी कुछ कर सकते हैं उसके लिए, ठीक है। तो <clears throat> हम देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि 20 का आर्टिकल 20 के ए में क्या है। आर्टिकल 20 का ए तो यही कहता है हमको कि जिस समय हम अपराध किए उस समय जो कानून है, उस समय जो कानून का प्रावधान है, सजा का प्रावधान है, वही सजा हमको मिलेगा, चाहे वो सजा, वो केस कभी भी सॉल्व हो, लेकिन सजा हमको वही मिलेगा। मीन्स कैसे समझिए कि अगर आज हम 2020 में कोई भी गलती करते हैं, कोई भी सजा कर, अपराध करते हैं, तो अगर ये सुनवाई मेरे इस केस का सुनवाई 2021 में जाके होता है कोर्ट में, तो हमको 2021 में अगर उस सजा के लिए, सॉरी, उस का अपराध के लिए कानून में कोई बदलाव होता है, सजा का प्रावधान घट जाता है, बढ़ जाता है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमको 2020 के कानून के हिसाब से ही सजा मिलेगा। मीन्स उस समय, उस समय के कानून के हिसाब से ही सजा मिलेगा। मीन्स कि जब हम अपराध किए उस समय जो भी कानून है, जो भी प्रावधान है, उसी हिसाब से हमको उस अपराध के लिए सजा मिलेगा। ठीक है, यही आपका आर्टिकल 20 का ए कहता है। उसके बाद 20 का बी क्या कहता है? 20 का बी कहता है खुद के विरुद्ध आप गवाह देने के लिए बाद आपको बाध्य नहीं किया जाएगा। अगर आप अपराधी हैं तो आपको ये नहीं कहा जाएगा कि आप खुद अपने अपराध के लिए गवाह दीजिए, खुद आपको बाधित नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 20 का बी कहता है कि खुद के, एक मिनट दोस्तों मार्कर चल नहीं रहा है सही से, चेंज कर लें। खुद के विरुद्ध गवाह देने के लिए नहीं किया जाएगा। क्या खुद के विरुद्ध गवाह देने के लिए आपको बाध्य नहीं किया जाएगा, आप पे कोई प्रेशर नहीं डाला जाएगा। यही आपका कहता है 20 का बी। तो आप लोग कॉपी पे लिखते जाइए, आपको बार बार बता रहे हैं इससे क्या फायदा होता है कि जब भी आप एग्जाम में जाएं तो आपको आसानी से हर चीज दिमाग में आ जाए। और हम आपको बिल्कुल क्लास के तरह लिखा रहे हैं ताकि आपको ये भी फील ना हो कि हम आपको फास्ट लिखा रहे हैं, स्लो लिखा रहे हैं, एकदम क्लास के तरह फील कीजिए। आपको लिखाने का यही मकसद है। हम आते आपको पीडीएफ खोलते, पढ़ा देते, चले जाते, बकबकाते, आपको कुछ समझ में आता, कुछ नहीं भी समझ में आता। आप भी क्या करते, पीडीएफ डाउनलोड कर लेते, फोन में रख देते और फोन में ही वो रह जाता, कभी दिमाग में जाता ही नहीं और कभी एग्जाम में काम आता भी नहीं। तो आपको क्या करना है कि आप लोग लिखते जाइए, जैसे हम लिखा रहे हैं एकदम क्लास की तरह, एकदम इंजॉय करके पढ़ाई कीजिए कि एकदम आप समझिए कि हम क्लास में हैं और आराम से जो लिखा रहे हैं उसको लिखते जाइए। ठीक है, तो चलिए अब आप हम लोग आगे देखते हैं कि आर्टिकल 20 का बी क्या कहता है। सॉरी बी तो हो गया, 20 का सी। आर्टिकल 20 का सी कहता है कि एक अपराध के लिए हमको एक बार ही सजा होगा, दोबारा सजा नहीं हो सकता है। एक अपराध के लिए, एक अपराध के लिए एक बार ही सजा मिलेगा। एक अपराध के लिए कितने बार सजा मिलेगा? एक बार ही सजा मिलेगा। मीन्स कि आप इस तरह समझ सकते हैं कि आप अगर एक बार चोरी किए, एक बार चोरी के सजा में, सॉरी, चोरी के जुर्म में आप जेल जाते हैं, तो फिर दोबारा उस चोरी के जुर्म में ही आप जेल नहीं जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप जेल से छूट के आ भी गए फिर आपको पुलिस आया उठा के लेके चला गया, ऐसा नहीं किया जा सकता है। ये आपके अधिकार के विरुद्ध है। आपको अधिकार मिला हुआ कि अगर आप एक अपराध के लिए मात्र मोर मात्र एक बार सजा मिलेगा, दोबारा आप उस अपराध के लिए सजा नहीं, दोषी नहीं पाए जाएंगे। ठीक है, तो यहां तक आप लोग समझ गए हैं। अगर समझ गए तो आप लोग लाइक बटन प्रेस कर दें। अब हम लोग देखेंगे 21, आर्टिकल 21 क्या कहता है। और इस वीडियो को जितना अधिक से अधिक हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि उनको भी पढ़ाई करने में आसानी हो सके, वो भी पढ़ सके, समझ सके। क्या कि जीके एक ऐसा पार्ट है जिसको लोग समझते हैं कि रट के हम चले जाएंगे और क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। जी नहीं, रट के चले जाइएगा तो आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाइएगा, आपसे बहुत सारा कंफ्यूजन हो जाएगा। ठीक है, कंफ्यूजन होने का बहुत रीजन है कि आप रटते कुछ हैं, क्वेश्चन आता कुछ है, समझ नहीं पाते हैं कैसा क्यों हुआ। जैसा कि बहुत बार हम पढ़ाने के दरमियान ही आप लोग को बता चुके हैं कि इसी में कंफ्यूजन होता है, और देखिए कि आप लोग हमेशा उसी में कंफ्यूजन होगा। तो रटना नहीं है, समझ के पढ़ना है। समझ के पढ़ने में क्या दिक्कत है? आप लोग कहानी तो सुनते हैं, मूवी तो देखते हैं ना। मूवी देखते हैं तो आपको क्या होता है कि एक बार मूवी देखे हर चीज याद हो जाएगी। बस उसी तरह से पढ़ाई को कीजिए। जब समय मिले, फ्री समय मिले, लेकिन जरूर डेली। ऐसा नहीं कि आपको दिन भर में कभी फ्री समय मिलेगा ही नहीं। क्या करते हैं दिन भर, कभी ना कभी तो आपके पास फ्री समय मिलता होगा, घंटा, दो घंटा, तीन घंटा हर इंसान को मिलता है। वो बहानाबाजी कर ले वो अलग बात है, लेकिन हर इंसान को फ्री मिलता है समय, तो आप उस फ्री समय को यूज कर लीजिए। उससे क्या होगा, आपका करियर बन जाएगा। फिर आप देखिए फिर जिंदगी कितना सुनहरा हो जाता है, फिर जिंदगी का आनंद लीजिए। <clears throat> तो यही था मेरा कहना, और मेरे कहने पे अगर आप लोग चलते हैं तो हमको उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छा करेंगे। अब हम लोग देखेंगे 21, आर्टिकल 21 क्या कहता है। अनुच्छेद 21, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, मतलब आपको जीवन जीने का आजादी मिला हुआ है, ठीक है, उससे कोई छीन नहीं सकता। ऐसा नहीं कि कोई आके आपको कह दे कि नहीं तुम मर जाओ, नहीं तुमको मरना पड़ेगा, नहीं, ये आपके अधिकार के विरुद्ध है। आपको आजाद स्वतंत्र ये अधिकार मिला हुआ कि आप जी सकते हैं, इस दुनिया में रह सकते हैं, स्वतंत्रता मिला हुआ है कि आपको कोई मार नहीं सकता है, आपको कोई मरने कह नहीं सकता, कोई दबाव नहीं डाल सकता है, ठीक है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता।
आप लोग एक केस अभी देखे होंगे सुशांत सिंह मामले में, सुसाइड का एक केस होता है, लेकिन सुसाइड को अपराध क्यों माना जाता है? सुसाइड अगर सुसाइड कोई करता है तो मतलब अपराधी, वो तो समझिए अपराध करता है, क्योंकि आपको मतलब अधिकार दिया गया कि आप जी सकते हैं, इस तरह से नहीं मर सकते हैं। अगर सुसाइड, उसमें भी बहुत सारा प्रावधान है, बहुत सारा आर्टिकल है, बहुत सारा धारा है, अगर उसको सुसाइड करने के लिए कोई दबाव डाला है, दबाव डाला होगा या दबाव डाला है तो उसको सजा मिलेगा ही मिलेगा, चाहे कुछ भी हो, कुछ दिन का ही हो, लेकिन मिलेगा, लेकिन मिलेगा। तो सुसाइड के लिए किसी को मरने के लिए दबाव नहीं डाल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि जीता जागता एग्जाम्पल अभी देख ही रहे हैं, केस सॉल्व भी हो रहा है सुशांत सिंह मामले वाले में, केस के मामले में। तो <clears throat> 21 देख लिए, अब हम लोग देखते हैं 21 का ए क्या कहता है। इसको इस भी लिख लीजिए, जीवन जीने का अधिकार, जीवन जीने का अधिकार। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछ देता है कि जीवन जीने का अधिकार आर्टिकल कितने के तहत आता है, तो आर्टिकल 21 के तहत आता है। अब देखते हैं आर्टिकल 21 का ए क्या कहता है। आर्टिकल 21 का ए कहता है कि 6 वर्ष से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, 6 वर्ष से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा मिलना चाहिए। लेकिन आजकल के गार्जियन तो इतने एडवांस हो गए कि बच्चे को किड्स प्ले स्कूल, बचपन कह सकते हैं 6 वर्ष तो ये बहुत दिन हो गया, 2 साल 3 साल के उम्र में ही जब खेलने कूदने का समय होता है तो उसी समय से स्कूल में डाल देते हैं। लेकिन उनको निःशुल्क शिक्षा तो नहीं मिल पाता, उनके लिए उनको पैसा देना पड़ता है। लेकिन पहले जमाना में क्या होता था, इतना प्राइवेट स्कूल हुआ नहीं करता था। आजकल प्राइवेट स्कूल नहीं, ये बिजनेस का एक सोर्स हो गया है, ठीक है। पहले गवर्नमेंट स्कूल होता था, सरकारी स्कूल होता था, उसमें एडमिशन जो होता था पहला क्लास में जाकर के वो होता था छठा साल में। आज भी हमको याद है वो एडमिशन होता था छठा साल में, और उसके लिए बहुत सारा प्रावधान था कि पहले तो अभी ना हो गया है कि आप जाइए उसमें किड्स प्ले में कभी भी किसी भी साल एडमिशन करा सकते हैं। जब तक आपका 6 साल नहीं हुआ होता था उस समय उसमें एडमिशन नहीं होता था। तो वही है कि 6 साल से 14 साल तक के बच्चों को उस समय फ्री में पढ़ाई होता था। अभी भी होता है, लेकिन बहुत गार्जियन है, बहुत क्या बहुत कम गार्जियन है जो सरकारी स्कूल में पढ़ाते हैं, बाकी सब प्राइवेट में पैसा देते हैं। तो ये उनकी मर्जी, ये तो कानून है, अधिकार है आपका कि आप नहीं लाभ ले रहे हैं तो आपकी गलती है। 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, ठीक है। उसके बाद हम अब हम लोग देखेंगे कि बाईस, 22 क्या कहता है।
इसमें एक और पॉइंट लिख लीजिएगा, इसको जो है, इसको है कि छियास छियासवें संविधान धन संशोधन के तहत जोड़ा गया था। कितना? छियासवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। और ये कब जोड़ा गया था? तो ये आपका छियानवे संविधान संशोधन 2002 के तहत जोड़ा गया था। कब? 2002 के तहत। छियालीसवें संविधान संशोधन 2002 के तहत आपका ये आर्टिकल जोड़ा गया था 21 के ए में। ठीक है, यहाँ तक आप लोग समझ गए। तो अब हम लोग आगे देखते हैं कि अनुच्छेद 22 क्या कहता है। अनुच्छेद 22 आपका कहता है कि गिरफ्तारी के संबंध में संरक्षण, गिरफ्तारी के संबंध में संरक्षण, अगर हम गिरफ्तार होते हैं तो उस समय भी हमको कुछ ना कुछ संरक्षण मिला हुआ होता है। तो वही कहता है आर्टिकल आपका 22, क्या कि गिरफ्तारी, गिरफ्तारी के संरक्षण संबंध में संरक्षण, गिरफ्तारी के संबंध में भी हम लोग को कुछ ना कुछ संरक्षण मिला हुआ है। अब हम लोग देखेंगे कि गिरफ्तारी के संबंध में हमको क्या संरक्षण मिला हुआ है। तो सबसे पहला संरक्षण जो हमको मिला हुआ है गिरफ्तारी के संबंध में वो है 22 के ए में आता है वो। अगर आपको हम गिरफ्तार करने जाते हैं या गिरफ्तार करने के लिए पुलिस आती है तो आपको अधिकार मिला हुआ कि आप कारण पूछ सकते हैं उनसे कि आप हमको क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं। ठीक है, आप किस सजा के लिए, सॉरी किस जुर्म के लिए हमको गिरफ्तार कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। ठीक है, तो कारण पूछने का अधिकार, पूछने का, आप उनसे कारण पूछ सकते हैं कि आपको वो गिरफ्तार क्यों कर रहे हैं। ठीक है, ये आप समझ गए। तो उसके बाद अब हम लोग आगे देखते हैं कि आगे क्या है। आर्टिकल 22 के बी में कहता है कि 24 घंटा के अंदर, 24 घंटा के अंदर आपको, या सॉरी आपको क्या, आपको नहीं, मतलब जो भी दोषी है उन व्यक्ति को 24 घंटा के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना अति आवश्यक। ठीक है, 24 घंटे के अंदर नजदीकी मजिस्ट्रेट, जो भी उनके नजदीक में मजिस्ट्रेट है उनके पास पेशी करना।
सामने 24 घंटा के अंदर उनको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। और इस 24 घंटा में उनको जो ट्रेवलिंग का जो समय होता है, लाने ले जाने का जो समय होता है, वो इंक्लूड नहीं होता है। 24 घंटा में वो घटा दिया जाता है, बल्कि उसके बाद जो 24 घंटा होता है उसके अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने, दोषी को जो है मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है पुलिस को, ठीक है। ये आपका आर्टिकल 22 के बी के तहत आता है। अब कहता है 22 का बी क्या कहता है, सॉरी 22 का बी तो आप लोग देख ही लिए कि 22 का सी क्या कहता है। 22 का सी कहता है कि हमको एक अधिकार मिला हुआ है कि हम अपने मनपसंद वकील को चुन सकते हैं, मनपसंद वकील को हम हायर कर सकते हैं अपने केस के लिए। जैसे कि अभी फिर से ये देख लीजिए कि सुशांत सिंह मामले में रिया चक्रवर्ती सबसे महंगा वकील हायर किए, उनको अधिकार, अधिकार मिला हुआ है कि वो कोई भी वकील, मनपसंद वकील, उनको पूरा इंडिया में कोई भी वकील जो अच्छा वकील है, मन चाहे वो कोई भी हो, तो उनको मिल सकता है, ठीक है। वो इसके लिए वो फ्री है कि कोई किसी भी वकील को वो हायर कर सकते हैं अपने केस को, अपने केस के लिए, केस के लड़ने के लिए। कर मनपसंद वकील क्या कर सकते हैं, हायर कर सकते हैं। तो आइए फिर से एक बार देख लेते हैं। 21 का एक आता है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, मीन्स कि जीवन जीने का अधिकार हमको मिला हुआ है, उसे हम, उससे कोई छीन नहीं सकता हमसे। उसके बाद 21 का ए कहता है आपका, 21 का ए आप लोग <clears throat> कैपिटल में लिख लीजिए, ठीक है। 21 का ए कहता है 6 वर्ष से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान दिया गया है। क्या है, 6 वर्ष से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान दिया गया है। ये 46वें संविधान संशोधन 2002 के तहत जोड़ा गया। आपसे क्वेश्चन अब बताते हैं क्या बनेगा। क्वेश्चन या तो ये बनेगा कि 6 वर्ष से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का जो प्रावधान है वो आर्टिकल किसके तहत आता है, तो वो आर्टिकल 21 के ए के तहत आता है, ठीक है। अब अगर ये नहीं, दूसरा क्वेश्चन ये बनेगा कि 6 वर्ष से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चे को निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान कितने संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया है मूल अधिकार में, तो छियालीसवें, छियालीसवें संविधान संशोधन 2002 के तहत जोड़ा गया है मूल अधिकार में, याद रखना है। सो समझ लीजिए, तो यहीं पे आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे क्या है, गिरफ्तारी के संबंध में संरक्षण। अगर हम गिरफ्तार हो रहे हैं तो उस समय भी हमको कुछ ना कुछ अधिकार मिला हुआ है अपने संरक्षण के लिए। पहला जो अधिकार है वो कारण पूछने का अधिकार, मीन्स कि आप हमको अगर गिरफ्तार करने आए हैं तो हम आपसे कारण पूछेंगे कि आप हमको क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं, रीजन क्या है, हम किस जुर्म के लिए दोषी हैं, तो वो अधिकार हमको है कि हम पूछ सकते हैं। ऐसा नहीं कि अगर पुलिस आया तो हम नहीं पूछेंगे, सीधा हाथ खड़ी लगाए हम थाना चले गए, नहीं, आपको अधिकार है कि आप पूछ सकते हैं। उसके बाद 24 का बी क्या कहता है, 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेशी। 24 घंटे के अंदर अगर वो थाना लेके चला गया, थाना में जाने के बाद 24 घंटा के अंदर हमको मजिस्ट्रेट के सामने उनको पेश करना होगा, ये मेरा अधिकार है, या ये जो मतलब दोषी है उनका अधिकार है कि उनको 24 घंटे के अंदर पेशी करना होगा, ठीक है, पेश करना होगा उनको। उसके बाद 22 का सी क्या कहता है कि मनपसंद वकील, मीन्स कि वह जो दोषी हैं उनको मनपसंद वकील करने का अधिकार है, वो कोई भी वकील हायर कर सकते हैं अपने केस के लिए। ऐसा नहीं बाध्य किया जाएगा कि आप यही वकील कर सकते हैं, ये वकील नहीं कर सकते हैं। पूरा ऑल ओवर इंडिया में कोई भी वकील आप कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपका स्टेट का कोई हिसाब से होता है कि आपका कहाँ का केस है, स्टेट हाई कोर्ट का है, सुप्रीम कोर्ट का, जैसा है वहां के हिसाब से आप अपने वकील को हायर कर सकते हैं, ठीक है। अगर अब भी कोई दिक्कत है आपको मौलिक अधिकार में तो आप क्या कीजिए, कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए और फिर बताइए, हम आपका डाउट को सॉल्व करेंगे। तो आप आज का वीडियो, आज का क्लास मेरा आर्टिकल 22 तक था, अगला क्लास जो होगा 22 से आगे हम लोग देखेंगे कि क्या क्या है। तो आज का क्लास यहीं तक है। जय हिंद दोस्तों, अगले क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत शुभकामना कि आप लोग अच्छे से पढ़िए और अच्छा रिजल्ट लाइए, ठीक है।